हेलो एवरीवन तो आज अपन करने वाले हैं फिफ्थ लेक्चर आपका करंट इलेक्ट्रिसिटी का और ऑलमोस्ट बहुत सारी चीजें अपन इस चैप्टर में कर ली हैं। Current, potential, Ohm's law, factors on which resistance depends, resistance, resistivity, colour code for resistance, है ना, फिर सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन, फिर बैटरी का सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन अपन ने कर लिया। उसके बाद अपन ने किरचॉफ्स लॉ भी कर लिया, Kirchhoff's current law, Kirchhoff's voltage law, जो पूरा का पूरा कॉमन सेंस के ऊपर बेस्ड था। यस और नो, है ना। और लास्ट क्लास में मैंने एकदम लास्ट में आपको दो सवाल दिए थे, एक वो हार्ट वाला प्रॉब्लम और एक और, तो उसका जल्दी से एक बार देख लेते हैं, आपको इक्वेशन बना के दिखा देते हैं, उसके बाद आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। फिर उसके बाद अपन आज इस चैप्टर को करेंगे समाप्त। किरचॉफ्स लॉ आपका हो चुका है, तो अब उसके आगे क्या बचा आपका, व्हीटस्टोन ब्रिज, पोटेंशियोमीटर वायर और मीटर ब्रिज, बस बाकी और कुछ बचा ही नहीं है, है ना। चलो भाई, तो इसके साथ आपका ये चैप्टर हो जाएगा कंप्लीट। और आई होप मैंने आपको जो होमवर्क देते जा रहा हूँ, एक्सरसाइज के बीच के जो क्वेश्चंस हैं वो आप करते जा रहे हैं, वो अपन पूरा एक साथ डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो आज पांचवा लेक्चर है और पाँच लेक्चर में Class 12th physics का करंट इलेक्ट्रिसिटी कंप्लीट होने वाला है पूरा, है ना। मतलब पाँच घंटे से कम में, क्योंकि कोई भी वीडियो एक घंटे से ऊपर का तो है नहीं। चलो, तो करंट इलेक्ट्रिसिटी में बहुत सारे टॉपिक्स हो गए। अब आज अपन को जो पढ़ना है सबसे पहले वो क्या पढ़ना है, अच्छा पहले आगे बढ़ने से पहले वो सवाल था एक हार्ट वाला,
यस
अच्छा ये तो कन्वर्ट ही नहीं हो पाएगा ना, हाँ हाँ वैल्यू बताओ जल्दी से।
और तीनों रेजिस्टेंस की दो दो
दो ओम, दो ओम, दो ओम और
और बीस वोल्ट इधर की पाँच की बीस इधर वाले की दस नहीं नहीं उसकी साठ उसकी दस लिख दो अस्सी
इधर।
चलो तो ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। मैं फटाक से खाली इक्वेशन बना के छोड़ दूँगा, सॉल्व आप लोगों को करना है। आप लोग सही इक्वेशन बनाए देखिए नहीं, आप चेक कीजिएगा। मैं क्या मान ले रहा हूं कि भैया यहाँ से जो करंट जा रहा है वो I1, मतलब यहाँ सर्किट में I1, यहाँ पर I1, ठीक है, और यहाँ से जो करंट जा रहा है वो I2, तो यहाँ से भी I2, तो यहाँ पर बीच में जो करंट ऊपर जाएगा वो जाएगा I1 प्लस I2, ठीक है। इसको यहाँ से हटा देते हैं। अब मैं दोनों में केवीएल लगाऊँगा, क्या लगाऊँगा, केवीएल, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ। मैं क्या लगाऊँगा, Kirchhoff's voltage law. Kirchhoff's current law मैंने लगा दिया, आपको पता भी नहीं चला कैसे। मैंने बोला यहाँ से I1 आ रहा है, यहाँ से I2, तो यहाँ कितना जाएगा I1 प्लस I2। तो जब आपने यहाँ पर ये बोला कि I1 प्लस I2 जाएगा, तभी आपने किरचॉफ्स करंट लॉ लगा दिया कि टोटल सम इस जंक्शन में कितना होगा करंट का, जीरो। तो I1 I2 आ रहा है और I1 I2 चला गया, तो net sum of all the current क्या हो गया, जीरो। तो किरचॉफ्स करंट लॉ आपने लगा दिया। अब आपको लगाना है Kirchhoff's voltage law, Kirchhoff's voltage law. तो इस लूप में और इस लूप में लगा दूँ फटाक से, है ना।
yes sir
चलो अब कहां से जा रहा हूं, मान लो मैं यहां से जा रहा हूं, गोल घूम के ऐसे आ रहा हूं, ठीक है। तो अब मैं उधर जा रहा हूं नेगेटिव से पॉजिटिव, तो प्लस सिक्सटी लिखूंगा, फिर मैं उधर जा रहा हूँ करंट भी उधर तो माइनस
yes sir
माइनस
क्योंकि करंट हायर पोटेंशियल से लोअर की तरफ़ जाता है। तो आप आप जिधर करंट जा रहा है, आप भी उधर जा रहे हो मतलब लोअर पोटेंशियल की तरफ़ जा रहे हो तो आएगा माइनस रेजिस्टेंस कितना है टू और करंट कितना है I one plus I two फिर यहाँ पर मैं भी उधर करंट भी उधर तो माइनस टू आई वन फिर पॉजिटिव से नेगेटिव तो माइनस हो जाएगा minus twenty is equal to zero तो sixty minus two I one minus two I one minus four I one minus two I two और अच्छा सिक्सटी माइनस ट्वेंटी फोर्टी कर दूँ इसको?
टू
इक्वल टू ज़ीरो तो एक इक्वेशन ये बन गई और एक और इक्वेशन अब यहाँ पर लगाऊँ, फिर यहाँ से ऐसे जा रहा हूँ मैं, ठीक है? तो मैं जा रहा हूँ नेगेटिव से पॉजिटिव तो 60 minus two times I one plus I two ये तो सेम होगा उसी सर्किट में यहाँ से यहाँ। अब मैं उधर जा रहा हूँ करंट भी उधर तो minus two times I two फिर पॉजिटिव से नेगेटिव तो minus ten equal to zero तो 60 minus ten fifty minus two I one minus four I two equal to zero. दो इक्वेशन, दो अननोन, आप किसी भी मेथड से सॉल्व कर सकते हो, सब्स्टिट्यूशन, एलिमिनेशन या क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, जिससे आपकी मर्ज़ी हो और आप इसका आंसर निकाल सकते हो। इजी था क्वेश्चन, अगर आपने इक्वेशन सही बनाई मतलब आपने सही सॉल्व किया है, बिल्कुल। ये इक्वेशन बनाना था, इसके आगे तो मैथ्स है, गणित है, लीनियर इक्वेशन इनटू वेरिएबल। चलो ठीक है, अगला एक और सवाल है, उसका भी इक्वेशन बना दूँ क्या? उसकी वैल्यू शायद बहुत गंदी आ रही है, तो आप इक्वेशन बना के छोड़ सकते हैं उसका, है ना?
यस
बताओ क्या क्वेश्चन था मेरे को दिखाओ। ठीक है, लास्ट क्लास में जो मैंने आपको क्वेश्चन दिया था, क्या वाइब्रेट कर रहा है बाहर, कोई स्पीकर चल रहा है लग रहा है, बहुत भयानक वाला,
वो ट्राइबल से
बहुत ही गंदा डायग्राम बनाते हुए Sourabh Sir.
कोई फिजिक्स का टीचर हो बायो पढ़ के गाड़ी
हम फिजिक्स के तो बायो के नोट्स बनाते हैं।
मेरे को लग रहा है कोई चाह रहा है कि मैं बस करंट इलेक्ट्रिसिटी के बाद बंद कर दूँ।
हाँ ये देख
सिर्फ मैं बोला हूँ सिर्फ दो महीने की ही देना।
बना के
चलो देखो इधर, तो अब मैं मान ले रहा हूँ कि भैया यहाँ से करंट जा रहा है ऐसे, यहाँ से भी करंट जा रहा है ऐसे, और मैं ऐसे ही लूप में जाऊँगा। यहाँ मान ले रहा हूँ I one, यहाँ पर भी I one, यहाँ पर आई टू, यहाँ पर भी आई टू, यहाँ पर भी आई टू, यहाँ पर भी I one.
आई आई
तो यहाँ पर टोटल करंट कितना जाएगा, I one plus I two. Same equation लिखना है, सेम टाइप का क्वेश्चन है, कोई ज्यादा अंतर नहीं है। बनना चाहिए था, नहीं बना तो पता नहीं क्यों नहीं बना। इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं, अब हमारे पास है, अरे रे रे, हाँ वाह, गुड गुड गुड।
और वहाँ करना
बस, है ना? चलो यार, अपन फीचर ही यूज़ नहीं कर रहे हैं यार, इतना महँगा बोर्ड लेकर के। हाँ चलो, अब इसमें एक बार केवीएल लगाएँगे और एक बार इसमें केवीएल लगाएँगे।
हम ही बचे।
लगाए, जल्दी से साथ देंगे, है ना?
हाँ। यस सर
चलो तो मैं यहाँ से उठता हूँ, यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, ऐसे गोल घूम के आता हूँ। नेगेटिव से पॉजिटिव तो प्लस टेन फिर उधर जा रहा हूँ करंट भी उधर माइनस एट आई वन फिर मैं नीचे जा रहा हूँ करंट भी नीचे जा रहा है तो minus ten I one minus ten I two मतलब अलग अलग कर दिया ब्रैकेट में लिख लेंगे जगह। प्लस ट्वेंटी नेगेटिव से पॉजिटिव के जा रहा हूँ। फिर मैं उधर जा रहा हूँ करंट भी उधर minus four I one equal to zero एक इक्वेशन ये बन गया, एक इक्वेशन यहाँ पर लिखेंगे। मैं यहाँ से वहाँ जा रहा हूँ तो प्लस टेन रिकॉर्ड हो रहा है। मेरे को, मैं बोला ना वाइब्रेशन आ रही है बहुत पहले से।
ये
चलो, यहाँ से वहाँ प्लस टेन फिर उधर जाने पर माइनस टू आई टू फिर नीचे जाने में minus ten I one minus ten I two फिर नेगेटिव से पॉजिटिव जा रहे हैं तो plus twenty minus four I two equal to zero दो इक्वेशन है सॉल्व करोगे आंसर आ जाएगा। दो ही अननोन है I one और आई टू और आप इसको किसी भी मेथड से कर सकते हो, चाहे एलिमिनेशन सब्स्टिट्यूशन क्रॉस मल्टीप्लीकेशन जो जो पढ़े थे क्लास टेंथ में, दो इक्वेशन को सॉल्व करने का। ये वाला क्रॉस मल्टीप्लीकेशन नहीं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, चलो। अब है तीन छोटे छोटे टॉपिक जो अपन करेंगे जल्दी से कंप्लीट यस चैप्टर समाप्त, लेकिन अभी नहीं होगा। इसके बाद रहेगा एक्सरसाइज का डिस्कशन और एग्जांपल का डिस्कशन है ना? और इस बार मैं आप लोगों को लाइव मुर्गे दिखाऊँगा, अगर होमवर्क नहीं करके आएँगे तो लाइव ठीक है?
मैं कर क्या भाई और इनकी बहनों।
मैं भी करके आया।
चलो, आगे।
चले गए चले गए।
गजब, बहुत भयानक वाइब्रेशन था साउंड का। This is called noise pollution नहीं साउंड पॉल्यूशन
सोचा आपको यहाँ नहीं उसके सामने होगा उसको कैसा लगेगा?
नॉइज़ साउंड एक ही तो
अरे कई लोग घुसे रहते हैं उसी स्पीकर में कान लगा के।
वही बोलते हैं।
चलो, मीटर ब्रिज से पहले अपन को करना है व्हीटस्टोन ब्रिज। जैसा बताऊँगा, जो बताऊँगा, वैसा याद रखना, लाइफ मस्त हो जाएगी फिजिक्स की, है ना? चलो तो व्हीटस्टोन ब्रिज, व्हीट गेहूँ, गेहूँ में पत्थर वाले ब्रिज, हाँ ठीक है,
पत्थर का बीज पत्थर का
व्हीटस्टोन ब्रिज। अब देखो आगे, जल्दी से जल्दी से देखो, ज्यादा लंबा नहीं करना है वीडियो, ऑलरेडी आठ मिनट हो गई, वाह दो क्वेश्चन में। चलो व्हीटस्टोन ब्रिज, तो इस टाइप का जब भी कॉम्बिनेशन होता है चार रेजिस्टेंस का, ये कॉम्बिनेशन और इसके बीच में मान लो और कुछ कुछ भी सर्किट है रेजिस्टेंस है या जो भी है, कोई कोई भी सर्किट हो सकती है यहाँ बीच में। और ये इस तरीके से सर्किट में ज्वाइन है मेन सर्किट में ज्वाइन है। और ये चार रेजिस्टेंस मैं बोल दूँ R1, R2, R3 और R4 तो एक ऐसी कंडीशन हो सकती है R1, R2, R3, R4 इस तरीके से हो सकते हैं कि इस बीच वाले में से करंट ना जाए। ऐसा हो सकता है ना कि अपन कुछ सेट ले लें R1, R2, R3, R4 का कुछ इस तरीके का सेट ले लें कि यहाँ बीच में से करंट जाएगा ही नहीं। उसी को अपन बोलते हैं बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज। मतलब अपन को एक ऐसी कंडीशन निकालनी है R1, R2, R3, R4 की एक ऐसी कंडीशन निकालनी है जिससे ये बीच वाले सर्किट में करंट क्या हो जाए? ज़ीरो। अगर बीच वाले में से करंट जा ही नहीं रहा तो इस तार को हटा सकते हैं फिर। और अगर इस तार को हटा देंगे तो देखो ये दोनों सीरीज़ में ये दोनों सीरीज़ में। अगर बीच में वायर है तो दोनों सीरीज़ में नहीं है। मैंने क्या बोला था सीरीज़? जब एक रेजिस्टेंस का एंड दूसरे के स्टार्टिंग से जुड़ा हो और इन दोनों के पवित्र रिश्ते को किसी तीसरे की नज़र न लगी हो मतलब यहाँ से और कोई तीसरा वायर न जा रहा हो, तब अपन उसको क्या बोलते हैं? सीरीज़। तो अब अगर यहाँ पर अगर करंट ज़ीरो होगा तो अपन हटा सकते हैं तो ये दोनों सीरीज़ में, ये दोनों सीरीज़ में सॉल्व हो जाएगा, है ना? तो वो कंडीशन अपन को निकालनी है R1, R2, R3 और R4 की ऐसी कंडीशन निकालनी है ताकि बीच में से करंट क्या हो जाए? ज़ीरो। बीच में से करंट क्या हो जाए? ज़ीरो। गैल्वेनोमीटर मतलब रिफ्लेक्ट बताएगा अगर बीच से करंट फ्लो कर रहा है कि नहीं। तो देखो भैया करंट यहाँ कब फ्लो करना ज़ीरो करेगा? जब यहाँ का जो पोटेंशियल है वो यहाँ पर हो। पोटेंशियल डिफरेंस ही नहीं रहेगा तो करंट फ्लो करेगा क्या? नहीं ना। तो अपन को क्या करना है कि भैया जो इस पॉइंट का पोटेंशियल वही इस पॉइंट का पोटेंशियल तो फिर वहाँ से करंट फ्लो ही नहीं करेगा। बात समझ में आई? हाँ ठीक है। तो अपन को ये दोनों पॉइंट का पोटेंशियल बराबर करना है। अब एक बात बताओ, अगर यहाँ से करंट फ्लो नहीं करेगा तो क्या होगा? अगर यहाँ करंट I one जा रहा है तो यहाँ पर भी I one जाएगा, क्योंकि यहाँ से करंट फ्लो ही नहीं किया ना भैया तो जंक्शन थोड़ी ना स्टोर करके रखेगा कुछ, वो आगे भेज देगा। यहाँ से करंट अगर I to जा रहा है तो यहाँ से कितना जाएगा? आई टू। यही अपन को कंडीशन चाहिए ना कि भैया बीच में से करंट फ्लो करे ही ना। चलो ठीक है भैया, तो आप क्या बोल सकते हो कि भैया जो पोटेंशियल यहाँ से यहाँ तक का है वही पोटेंशियल यहाँ से यहाँ तक का होना चाहिए, या फिर मैं यहाँ से वहाँ तक अगर जाऊँ तो टोटल पोटेंशियल कितना होना चाहिए? ज़ीरो, क्योंकि ये दोनों पोटेंशियल यहाँ पर तो कुछ है ही नहीं ना, मान लो सेम पोटेंशियल है तो इन दोनों को जोड़ भी तो सकता हूँ। तो इस पूरे लूप में गोल घूमू, इस पूरे लूप में गोल घूमू तो नेट पोटेंशियल कितना होना चाहिए? ज़ीरो। अब मैं यहाँ से वहाँ जा रहा हूँ, करंट इधर आ रहा है तो प्लस लिखूँगा, plus I two into R four, फिर मैं उधर जा रहा हूँ करंट भी उधर, minus R one into I one, वापस उसी पॉइंट में पहुँच गया तो इक्वल टू ज़ीरो। केवीएल लगा दिए इस लूप में, इस लूप में भी केवीएल लगा दूँ, उस लूप में केवीएल, मैं उधर जा रहा हूँ करंट भी उधर, तो minus R three I two, फिर मैं उधर जा रहा हूँ करंट इधर आ रहा है तो plus I one
I two I two
R two
R two, अरे भैया यहाँ से तो I one current आ रहा है, यहाँ से आई टू, वहाँ भले I one plus I two जा रहा है, यहाँ से I one plus I two आ रहा है, तो उधर का तो जरूरत ही नहीं है, अपन को तो इस लूप में लगा रहा हूँ और इस लूप में लगा रहा हूँ, है ना, ठीक है, इक्वल टू जीरो। तो देखो पहले वाले में से I one और आई टू का रेशियो क्या आ जाएगा, I one by I two, ये उधर चला जाएगा तो I one by I, I two हो जाएगा R four by R one हो जाएगा।
हाँ।
देखो ये इक्वल टू उधर चला गया मान लो, है ना, ये उधर चला जाएगा तो प्लस बन जाएगा, मतलब इक्वल टू यहाँ आ गया तो I one by I two तो क्या हो जाएगा R four by R one. यहां पर देखो ये उधर चला जाएगा तो इक्वल टू साइन यहाँ आ जाएगा तो I one by I two R three by R three by R two, हाँ ठीक है, I one by I two क्या हो जाएगा R three by R two. अब ये भी I one by I two, ये भी I one by I two, मतलब दोनों इक्वल, ए बी के बराबर और ए सी के बराबर, मतलब बी और सी क्या है बराबर। मतलब यहां से इन दोनों से अपन ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि R four by R one is equal to R three by R two, ठीक है। या मैं इसको इस तरीके से याद रखता हूं, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं, R four into R two is equal to R one into R three, ये मैं याद रखता हूं क्रॉस मल्टीप्लाई, मतलब इसका और इसका मल्टीप्लीकेशन ऐसे, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन अगर इन दोनों के मल्टीप्लीकेशन के बराबर है तो उसको अपन बोलेंगे बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज। मतलब फिर उसके बाद बीच वाले में से करंट फ्लो नहीं करेगा तो उठा के फेंको और सॉल्व करो, बस सिंपल सी कंडीशन है। व्हीटस्टोन ब्रिज मतलब इस टाइप का एक कॉम्बिनेशन है जिसमें बीच से करंट फ्लो ना करे, उसको बोलते हैं बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज। और वो बैलेंस कब होगा, जब cross multiply this into this, this into this के बराबर हो, R one into R three, R two into R four के बराबर हो। तो जब भी ये कंडीशन होगी, अगर ये कंडीशन फॉलो होगी तो बीच में से करंट फ्लो नहीं करेगा और उसी को अपन बोलेंगे व्हीटस्टोन ब्रिज। अब इसके ऊपर एकदम सारे सारे क्वेश्चन आते हैं, NCERT का एग्जाम्पल आपके लिए होमवर्क है, एकदम इजी, एकदम इजी। एग्जाम्पल 3.8 कल करना, कल मैं बताऊंगा सबसे पहले, ठीक है, मेरे को याद दिलाना, 3.8 करना है सबसे पहले, ठीक है। आ जाते हैं मीटर ब्रिज में, किसमें आ जाते हैं, मीटर ब्रिज।
मीटर
चलो आगे बढ़े, यहां पर गूगल से इमेज आएगी क्या, माई कंप्यूटर से है, वाह ये अच्छा है, यहीं से मीटर ब्रिज की फोटो खींच के ले आता है।
वो तो वाले पर
सॉल्व करके मत मारो।
इसको डायरेक्ट यहाँ लेके आना तो अपन कैसे लेके आ सकते हैं, कुछ तो ऑप्शन होगा ना यहाँ पर दिया इनबिल्ट, तो इसको सर्च करने का।
इमेज इमेज क्या दिया
भाई ऑप्शन ही क्यों नहीं आ रहा? हाँ?
जो उसमें इमेज दिखा रहा है वहाँ से ले लो आप स्क्रीनशॉट।
सेव पिक्चर कर दें पहले, सेव पिक्चर डेस्कटॉप में कर देते हैं, फिर यहाँ पर से डेस्कटॉप से ले आते हैं। बंद हो जा भाई तो।
आपको मैंने क्या करना है? पेस्ट एक बाद में छोटा कर लो।
चलो आ गया, यहाँ आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। इधर देखो मीटर ब्रिज है ना, मीटर मतलब भैया एक मीटर सौ सेंटीमीटर, तो सौ सेंटीमीटर का एक एकदम यूनिफॉर्म वायर है, है ना, वो लगा हुआ है और उसके साथ दो और रेजिस्टेंस लगाने का आपको ऑप्शन दे रखा है। इस तरीके से देखो, जैसे यहाँ पर एक रेजिस्टेंस ये लगा हुआ है, है ना, कलर चेंज कर लेते हैं, एक रेजिस्टेंस ये लगा हुआ है, एक रेजिस्टेंस ये, और यहाँ पर पूरा एक मीटर का, यहाँ से लेके यहाँ तक एक मीटर का क्या है आपका पूरा वायर, ठीक है। अब इसको और अच्छे से इस तरीके से समझ सकते हो, मान लो ये जो नीचे वायर आया है ये यहाँ से आया मान लो ऐसे, ठीक है, तो समझ में आएगा ये पूरा आपका मीटर ब्रिज है और फिर वो ऐसे सर्किट से जुड़ा हुआ है। बात समझ में आई? अब बताओ अगर इस टाइप का सेम सर्किट अभी अपन ने देखा था Wheatstone bridge, Wheatstone bridge same ऐसा ही था, दो रेजिस्टेंस इधर दो रेजिस्टेंस इधर, अगर ये बैलेंस होता था this into this this into this के बराबर होता था तो बीच से कोई करंट नहीं बहता था, यस और नो, बीच से कोई करंट नहीं बहता था और बाकी सर्किट इधर से जुड़ी होती थी।
नहीं आता। यस।
सेम वैसा ही है, देखो एक रेजिस्टेंस ये, एक रेजिस्टेंस ये, और ये जो पूरा बीच का जो लंबा सा वायर है अगर उसको बीच में कहीं पर एक जोड़ दें तो अलग अलग हो जाएगा दो रेजिस्टेंस, है ना। और अब अपन को क्या चाहिए, यहाँ पर करंट फ्लो नहीं कर रहा है। अब ये क्या काम आता है, अब आप लैब में जाएँगे जब अपने स्कूल के तो आपको ये दिखेगा, वहाँ पर आप क्या काम कर सकते हो, आप अगर आपको एक रेजिस्टेंस दिया हुआ है कि भैया इसका पता है आपको दस ओम बीस ओम सौ ओम, और एक और दूसरा रेजिस्टेंस है जिसमें लेबल हटा दिया कि कितने ओम का है, और आपको टीचर बोले कि बताओ इसका कितना ओम है आपको निकालने के लिए, मतलब अननोन रेजिस्टेंस फाइंड करने के लिए किसके लिए काम आता है, अननोन रेजिस्टेंस, ठीक है।
I know.
Meter bridge used to find unknown resistance, unknown resistance को फाइंड करने के लिए काम किया जाता है मीटर ब्रिज यूज किया जाता है। अब कैसे यूज किया जाता है, देखो ये पूरा का पूरा, इससे अच्छा तो मैं बना ही लेता, ऐसा लग रहा है इतना इमेज निकाला फालतू का। इधर देखो, इधर देखो, पहले इधर देखो। अब ये आर आपको जो मालूम है वो एक रेजिस्टेंस आपने यहाँ लगा दिया, और एक आपको जो नहीं मालूम है मान लो ऐसे यहाँ पर आपने लगा दिया, ठीक है। अब इसके सेंटर से जुड़ा होता है एक गैल्वेनोमीटर, और गैल्वेनोमीटर का एंड जुड़ा होता है एक जॉकी से। जॉकी मतलब एक पेन है जो कनेक्शन का काम करता है, उसको अलग-अलग जगह आप टच कर सकते हो, उसका आगे का जो हेड होता है वो कंडक्टिंग होता है, कंडक्टिंग होता है तो आप उसको कहीं पर भी टच करोगे तो वहाँ से करंट फ्लो करेगा, है ना। सिंपल सा पेन है और कुछ नहीं है जॉकी।
अब आपको क्या किया जाता है, अब, अब आपने ऐसे डाल दिया, बैटरी वैटरी लगी हुई है, सब सर्किट है, है ना। तो अब होगा क्या, जब आप इस जॉकी को कहीं पर भी कनेक्ट करोगे तो यहाँ से करंट फ्लो करेगा, बीच वाले वायर से, बीच वाले वायर से करंट फ्लो करेगा तो गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्ट होगा, एक बार इधर एक बार इधर, है ना। अगर नीचे से करंट आ रहा है तो मान लो एक साइड हुआ तो ऊपर से करंट आ रहा है तो अपोजिट साइड, है ना। अब आप इस जॉकी को अलग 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 जगह टच करोगे, पूरा ये पूरा वायर है एक मीटर का, और यहाँ पूरी स्केल बनी हुई होती है, ऐसे स्केल वन टू थ्री फोर पूरी सेंटीमीटर पूरा यहाँ पर स्केल टाइप का बना रहता है। अब आपने अलग अलग जगह टच किया जॉकी को, इधर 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 अलग अलग जगह, आपको एक ऐसी जगह मिल गई जहाँ पर यहाँ पर कोई डिफ्लेक्शन नहीं हो रहा। मतलब आपने समझ गया कि ओ भाई साहब यहाँ पर टच करने से यहाँ पर करंट फ्लो नहीं कर रहा, मतलब यहाँ तक का जो रेजिस्टेंस है और यहाँ तक का जो रेजिस्टेंस है वो मिलके क्या बना रहे हैं, व्हीटस्टोन ब्रिज। क्या बना रहे हैं, व्हीटस्टोन ब्रिज। तो मतलब कुछ नहीं भैया, एक बड़ा सा वायर होता है और ऊपर में दो रेजिस्टेंस लगाने का होता है, तो एक आपको जो पता है वो रेजिस्टेंस लगा दिया, एक जो नहीं पता है वो लगा दिया। अब बीच में से जॉकी को उठाया, अलग अलग जगह टच किया कि भाई कहाँ करंट जीरो हो रहा है, वो भी कैसे देख सकते हो, थोड़ा देखो, मान लो आपने यहाँ पर लगाया और इधर साइड डिफ्लेक्ट हुआ, फिर इधर लगाया तो इधर, तो आपको समझ में आ गया इन दोनों के बीच में ही चेक करना है, बीच में कहीं देख लो। फिर अगर मान लो बीच वाले में इधर डिफ्लेक्ट हुआ तो आपको पता चल गया कि इन दोनों के बीच में देखना है, ना कि उन दोनों के। समझ रहे हो ना। जैसे मान लो एक ही पूरा मीटर है, पूरा मीटर एक मीटर का वायर है, पहले आपने कहीं पर यहाँ पर टच करके देखा, यहाँ पर डिफ्लेक्शन हुआ इस डायरेक्शन में, ठीक है। फिर मान लो आपने कहीं पर यहाँ पर चेक किया, यहाँ पर डिफ्लेक्शन हुआ इधर, तो इन दोनों के बीच में चेक करोगे। अब मान लो आपने इन दोनों के बीच में चेक किया और इधर डिफ्लेक्शन आ गया, तो आपको पता चल गया कि भैया इन दोनों के बीच में तो जीरो नहीं होगा, या तो इन दोनों के, अब इन दोनों के बीच में कहीं पर चेक करोगे, समझ में आया। इन दोनों के बीचों बीच चेक करोगे, मान लो यहाँ पर फिर आ गया ऐसे, तो आपको समझ में आ गया कि यहाँ चेक करना है, यहाँ चेक नहीं करना। तो इस तरीके से आप, आप बोलोगे सर एक मीटर का है क्या, चेक चेक टच कर करके देखते जाएँगे क्या कहाँ पर आएगा, प्रॉब्लम हो जाएगी ना। तो बेटर है आप उसका डिफ्लेक्शन देखो किधर हो रहा है, पहले क्लॉकवाइज की एंटी क्लॉकवाइज, तो अगर एक जगह क्लॉकवाइज एक एंटी क्लॉकवाइज, तो उनके बीच में देखो, फिर जहाँ पर आ रहा है बीच में अपोजिट अपोजिट देखते जाओ देखते जाओ, तो आपको वो एग्जैक्ट पोजीशन मिल जाएगी जहाँ पर डिफ्लेक्शन क्या है, जीरो। हाँ, यहाँ पर याद क्या क्या रखना है, दो पॉइंट्स आपको याद रखने हैं कि जब भी आप जॉकी से टच करो तो भाई प्यार से करना है, कोई दुश्मनी नहीं निकालनी है स्कूल वालों के साथ, है ना, कि तेज से हीट कर रहे हैं वो वायर टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा, ठीक है। आ, वो आ जाएँगे उसमें आ, क्या बोलते हैं, ऐसे खांचे टाइप के नहीं बन जाते, दब जाएगा वायर। जो आपका वायर है उसमें आप तेजी से हैमर करोगे या तेजी से टैप करोगे उसको जॉकी को, तो ऐसे कट टाइप का नहीं बन जाएगा, कट टाइप का बन जाएगा तो यूनिफॉर्म नहीं रहेगा, है ना। फिर स्पार्क वगैरह होने का प्रॉब्लम रह सकता है, इसीलिए आप कभी भी ऐसा काम ना करें, भले ही आपको स्कूल वालों से कितनी भी गुस्सा हो, कितनी भी प्रॉब्लम हो, आप ऐसा काम ना करें, ठीक है। और दूसरी बात आपको ये याद रखना है कि आपको जो जॉकी है उसको उसके ऊपर घिसड़ाना नहीं है, अलग अलग जगह उठा उठा के टच करना है, ठीक है। ये दो इंपॉर्टेंट बात है जो आपको याद होने चाहिए। तो अब जैसे ही आपको वो पॉइंट मिल गया, आपने देख लिया कि भैया वो लेंथ क्या है, देख सकते हो नीचे स्केल तो बना हुआ है ही, तो मान लो वो आपको लेंथ आ गया एल वन या एल, तो ये वाला लेंथ कितना हो जाएगा, हंड्रेड माइनस एल हो जाएगा।
अरे टोटल हंड्रेड सेंटीमीटर है ना तो एल आ गया और आप सेंटीमीटर में ही देखोगे ऑब्वियसली वो यहाँ पर पूरा स्केल में पूरा सेंटीमीटर में है तो एल लेंथ आ गई तो हंड्रेड माइनस एल वाली लेंथ हो जाएगी। अब आपको मालूम है resistance is directly proportional to length resistance is directly proportional to length तो मान लो कोई कांस्टेंट है सी सी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करने से इस वायर का रेजिस्टेंस आ गया सी मल्टीप्लाई करने से इस वायर का रेजिस्टेंस आ गया।
ले
अब आपको मालूम है बीच से करंट फ्लो नहीं कर रहा मतलब this into this must be equal to this into this बताया ना? व्हीटस्टोन ब्रिज में यही तो बताया कि अगर बीच से करंट फ्लो नहीं कर रहा तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। This into this किसके बराबर होना चाहिए? This into this बस वही चीज़ करना है। R into C into hundred minus L is equal to S into C into L देखो कांस्टेंट कट गया, इसलिए कोई मतलब था भी नहीं। कुछ भी कांस्टेंट ले लिए थे ना?
अच्छा ठीक।
रो बाई ए को रो बाई ए को कांस्टेंट मान लिए थे।
हाँ।
तो देखो एस अननोन एस की वैल्यू आ गई R into hundred minus L upon L ठीक है? बस, लिख लो।
क्या लिखे हो?
एल
हाँ।
एल आया ना भैया इधर, कैसे बात कर रहे हो तुम लोग?
अरे अब लिखे गया थे तो समझ ही नहीं आया ये क्या बात
तो चलो व्हीटस्टोन ब्रिज हो गया अपना, मीटर ब्रिज हो गया। मीटर ब्रिज सिंपली आपका क्या फाइंड आउट करने के लिए अननोन रेजिस्टेंस। तो अगर आप लैब में जाएँगे, आपको सिर्फ़ एक चीज़ देखनी है लैब में, एल। आपने अलग अलग जगह टच किया, जहाँ पर ज़ीरो हुआ एल आ गया, एल को यहाँ पर पुट कर दिया और आर आपको पता था तो आपको पता चल जाएगा अननोन रेजिस्टेंस कितना है।
ठीक है
ठीक है? तो आप सभी जितने भी लोग ये देख रहे हैं अपने स्कूल में, बोलिए अपने टीचर्स को कि भैया कराओ एक्सपेरिमेंट, चाहे फ़ीस दस हज़ार हो चाहे पचास हज़ार, कराओ एक्सपेरिमेंट, स्कूल खोले हो। तुम लोगों का सत्तर हज़ार एक साल का है।
हम लोग का इलेवन ट्वेल्थ मिला के अड़तालीस सत्तालीस नब्बे हो गया। मतलब अड़तालीस में पचासी मान लो। एक तो वो हो गया उसके बाद इलेवेंथ की एडमिशन फी दस हज़ार हो एक दस हो गया। और फिर जब बस से जाते हैं तो एक महीने का अगर साढ़े सात सौ है दस महीने का ग्यारह बारह साढ़े सात हज़ार एक साल की तो पंद्रह हज़ार हो गई।
और
एक लाख पच्चीस हज़ार हम लोग दे रहे हैं।
और ऊपर सितंबर अक्टूबर में
तो वो साठ पैंसठ लग जाता है।
और सितंबर अक्टूबर में बहुत छुट्टी भी रहती है
चलो हो गया ये मीटर ब्रिज।
जी हो गया।
मतलब नहीं है Surajpur वालों के लिए।
आप ऐसा मत करें अपने स्कूल में।
मैं एक लाख रुपए रखूँगा फ़ीस एक साल की।
दूसरे को बोल रहे अपने को बस का
एक बार उससे जब बच्चे देखे पैंसठ बारहवीं में।
पता है कितने बच्चे रहेंगे जितने यहाँ कोचिंग में तुम दोनों।
आप अपने से
आगे भी बहुत लग रहेंगे
आप अपने से अपना बता रहे हो।
नहीं नहीं। इलेवन ट्वेल्थ की फ़ीस Surajpur के हिसाब से अभी थर्टी से ऊपर नहीं होनी चाहिए।
आपको ये स्कूल वाले बताना चाहिए।
चलो, आगे बढ़े।
हाँ।
तो ये हो गया मीटर ब्रिज। व्हीटस्टोन ब्रिज हो गया, मीटर ब्रिज हो गया। नेक्स्ट और लास्ट है आपका पोटेंशियोमीटर वायर।
पोटेंशियल
क्या है?
पोटेंशियोमीटर
पोटेंशियोमीटर वायर। हम्म चलो देखो इधर, पोटेंशियोमीटर वायर।
इसको अच्छे से ये करे पहले।
हाँ ठीक है भैया, आराम से पढ़ेंगे, क्या इतना आराम से थोड़ा सा कॉफी वॉफी ले आओ मस्त। हाँ cold drink cold drink pizza विज्जा आराम से करेंगे एकदम। हाँ
कॉफी वाले कर देते हैं
चलो इधर, पोटेंशियोमीटर वायर, ध्यान से देखिए इन दो बालकों को, नहीं दिख रहे हैं। चलो पोटेंशियोमीटर वायर पढ़ना है, लास्ट टॉपिक है पूरे चैप्टर का। आई होप आपको इससे पहले के सारे टॉपिक समझ में आए होंगे, नहीं आए होंगे तो भाई मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ कौन सा पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर दोबारा वीडियो बनाना है, मैं बिल्कुल बना करके आपके लिए यहाँ पर लेकर के आऊंगा। ठीक है, कोई पर्टिकुलर क्वेश्चंस जो हैं वो तो अपन अभी डिस्कस करेंगे पूरे एक्सरसाइज के, इससे पहले वाले चैप्टर के भी सारे करने वाले हैं अपन, एक्सरसाइज एग्जांपल सारा सब कुछ डिस्कस करेंगे। उसके अलावा भी अगर कोई और अदर क्वेश्चन है जिसमें आपको डाउट है, अगर आप चाहते हैं कि मैं यहाँ पर आपका क्लियर करूं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन पर बता सकते हैं।
ये कब होगा जल्दी जो कोई कमेंट करके बताए
धन्यवाद। कमेंट तो करो, करो तुम कमेंट करो, कल आ जाएगा वीडियो,
नहीं आया तो।
आ जाएगा। चलो पोटेंशियोमीटर वायर। अब यहां पर होता क्या है, एक बड़ा सा लंबा सा वायर होता है। अब वो ऐसे मुड़ा हुआ होता है, ऐसे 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 ऐसे, बट मैं सीधा बना रहा हूं समझने के लिए एक बार, ठीक है। ऐसे पोटेंशियोमीटर वायर लंबा सा ऐसे है, ठीक है। अब भैया यहाँ पर ऐसे एक बैटरी लगा दी, एक रेजिस्टेंस लगा दिए, एक बैटरी वैटरी स्विच विच लगा दिए, है ना, मान लो ई और ये आर। तो अब यहां पर पूरे में करंट दौड़ेगा, करंट दौड़ेगा।
हाँ। हाँ।
अब अगर यहां पर करंट दौड़ेगा तो यहां से यहां पर कुछ पोटेंशियल ड्रॉप आएगा, क्योंकि हर रेजिस्टेंस के अबाउट पोटेंशियल ड्रॉप आता है ना। मान लो एक रेजिस्टेंस है दस ओम का और वहां से दो एम्पियर का करंट जा रहा है, तो टोटल पोटेंशियल ड्रॉप कितना आएगा?
दस बाय दो पाँच। अरे potential drop V into I R बीस। दस इंटू दो बोले ना बीस।
तो पहले आधा क्यों बोले, अभी इतना देर से कर रहे हैं।
सॉरी सॉरी मैं
आई अगर आर रेजिस्टेंस से I current जा रहा है तो I R I R I R तब से कर रहे हैं।
बीस बोलता नहीं है अब।
आप बोलते हैं कि आप
हड़बड़ी में नहीं हो।
रेजिस्टेंस मैं बोला 10 ओम का, उसमें से 2 एम्पियर का करंट जा रहा है तो पोटेंशियल ड्रॉप कितना होगा? 20 का। वैसे ही यहाँ पर भी पोटेंशियल ड्रॉप होगा, है ना, पूरा यहाँ से लेकर के यहाँ तक पूरा पोटेंशियल ड्रॉप होगा। अब वो पोटेंशियल ड्रॉप जो पर यूनिट लेंथ है उसको बोलते हैं पोटेंशियल ग्रेडियंट। क्या बोलते हैं? पोटेंशियल ग्रेडियंट। फाई किससे डिनोट करते हैं? फाई, ठीक है, denoted by phi. Potential gradient मतलब potential drop per unit length. इसका मतलब क्या है? Potential drop per unit length. क्या बोलते हैं इसको? Potential drop per unit length. Phi आपको दिया हुआ है, मतलब अगर आप इसमें जितना लेंथ लेते जाएँगे उतना अलग अलग आपको पोटेंशियल मिलते जाएगा, इसीलिए इसको बोलते हैं पोटेंशियोमीटर वायर। समाप्त। बस इसके दो एप्लीकेशन और देखने हैं। कौन से दो एप्लीकेशन? यूज। एप्लीकेशन मतलब यूज। अब आप लैब में चले गए तो खाली ये तो नहीं पूछेंगे कि बताओ ये क्या है और क्या काम आता है, हाँ आपको करके दिखाना पड़ेगा दो यूज। तो वो दो यूज अपन को देखना है। सबसे पहला यूज है कि जो बैटरी का आपको इंटरनल ईएमएफ नहीं पता वो आप पता कर सकते हैं यूजिंग पोटेंशियोमीटर वायर। मतलब मैं अभी आपको एक बैटरी दे दूं, मान लो यहाँ पर एक बैटरी है और इसके ऊपर का वो हटा दूं कि भैया कितना वोल्टेज है जो भी है, और आपको मैं बोलूं इसका टर्मिनल वोल्टेज नहीं बताना है, मैं आपको एक बैटरी दे दूं और मैं आपको बोलूं कि भैया इस बैटरी का आपको टर्मिनल वोल्टेज नहीं बताना है, आपको इसका ईएमएफ बताना है अंदर का। समझ में आया? टर्मिनल वोल्टेज मतलब जो यहाँ और यहाँ पर एक्चुअल वोल्टेज मिलेगा जब करंट फ्लो करेगा तब, और वो हर बार अलग होता है, बाहर कौन सी सर्किट है उसके हिसाब से। ई माइनस I R याद आ रहा है, है ना?
हाँ।
Terminal voltage, terminal voltage live class में पढ़ाया हो कि नहीं?
हाँ।
हाँ ठीक है, है ना। और, और, और इधर देखो, इधर देखो, और एक है ईएमएफ, अंदर की जो केमिकल्स जो वर्क कर रहे हैं एक यूनिट चार्ज के लिए उसको अपन क्या बोलते हैं? EMF, electromotive force, but it is not a force, है ना, वो पोटेंशियल डिफरेंस है। लेकिन अंदर जो बैटरी कर रही है वो और एक्चुअल में जो बाहर मिल रही है वो क्या है? टर्मिनल वोल्टेज। तो इसका ईएमएफ निकालना है। क्या निकालना है? ईएमएफ। अगर मैं आपको यहाँ पर पूरा हटा दूं, आपको बोल दूं कि ले भाई इस बैटरी का क्या निकालो, ईएमएफ, तो आप लैब जाके अपने लैब असिस्टेंट को क्या बोलोगे कि हमको क्या चाहिए, पोटेंशियोमीटर वायर। अब आपको जब पोटेंशियोमीटर वायर मिल जाएगा तो अब आप क्या करोगे, यहाँ पर वो बैटरी को लगा दोगे जिसका इंटरनल रेजिस्टेंस भी होगा कुछ ना कुछ, है ना। अब यहाँ से अगर आप, आप लोगे एक गैल्वेनोमीटर, क्या लोगे, गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर एक आपका डिवाइस है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस इंस्ट्रूमेंट है जो करंट जाने पर डिफ्लेक्ट करता है, और उसकी वर्किंग अपन पढ़ेंगे magnetic effect of electric current के ऊपर, क्योंकि ये जो डिवाइस है वो बेस्ड है magnetic effect of electric current के ऊपर, है ना, कि जब भी एक वायर से करंट जाता है तो मैग्नेटिक जैसे एक्ट करता है, तो फोर्स लगता है, तो फोर्स लगता है तो गोल घूमता है, तो वो इफेक्ट पे। तो गैल्वेनोमीटर का टोटल वर्किंग से लेकर के हर चीज अपन को कब पढ़नी है, आपकी magnetic effect of electric current के बाद।
magnetic
तो अभी बस आप ये जानो कि गैल्वेनोमीटर एक डिवाइस है जिसमें थोड़ा सा भी करंट जाएगा तो डिफ्लेक्ट करेगा, है ना? अगर मान लो उधर करंट जा रहा है तो इधर डिफ्लेक्ट किया तो वापस इधर करंट आ रहा है तो इधर डिफ्लेक्ट करेगा अपोजिट डायरेक्शन में। इस टाइप का एक डिवाइस है गैल्वेनोमीटर। अब इस गैल्वेनोमीटर को आपको आपने फिर से कनेक्ट कर दिया किससे? जॉकी से, है ना? अब इस जॉकी को आप अलग अलग जगह टच करोगे, मान लो यहाँ टच किया, यहाँ टच किया, एक आपको ऐसी जगह मिल गई जहाँ टच करने में यहाँ पर करंट फ्लो नहीं कर रहा। इसका मतलब क्या, अगर यहाँ करंट फ्लो नहीं कर रहा इसका मतलब यहाँ पर पोटेंशियल ड्रॉप कितना होगा, ईएमएफ के बराबर ही होगा। अगर करंट जाता तो ईएमएफ माइनस आईआर होता टर्मिनल वोल्टेज, बट अगर करंट फ्लो नहीं कर रहा मतलब यहाँ और यहाँ के अबाउट पोटेंशियल ड्रॉप कितना हो जाएगा, ईएमएफ। इसका मतलब यहाँ पर भी पोटेंशियल ड्रॉप कितना हो जाएगा, ईएमएफ। और एल लेंथ आपको आ गई, और मान लो पोटेंशियल ग्रेडियंट था फाइव, तो टोटल पोटेंशियल ड्रॉप यहाँ पर कितना हो जाएगा, टोटल पोटेंशियल ड्रॉप we आपका हो जाएगा फाइव इंटू एल, और वो किसके बराबर होगा, ईएमएफ। तो आपको ईएमएफ मिल जाएगा, एल की वैल्यू मिल गई, पोटेंशियल ग्रेडियंट आपको पता रहेगा इस मशीन का, तो आप वैल्यू पुट कर दोगे आपको क्या मिल जाएगा, ईएमएफ।
ओके
या फिर अगर आपको पोटेंशियल ग्रेडियंट भी नहीं पता, आपको पोटेंशियल ग्रेडियंट भी नहीं पता, तो अब आप क्या करोगे, आप एक ऐसी बैटरी लाओगे जिसका ईएमएफ आपको पता है।
नहीं पता।
अब कैसे करोगे, देखो आपने एक और बैटरी लेके आ गई, अब पहले तो आपने ये लगाई जिसका नहीं पता था, अब आपने नेक्स्ट टाइम में एक ऐसी बैटरी ले आई जिसका ईएमएफ आपको पता है E1। अब इस E1 के लिए दूसरा लेंथ आएगा, मान लेता हूं L2, पहले जो लेंथ आया था वो क्या था, L1, अननोन ईएमएफ के लिए जो लेंथ आया था वो L1। अब मैं दूसरी बैटरी लगाया और सेम प्रोसेस किया कि जहाँ पर करंट क्या हो जाए जीरो। अब यहाँ पर जो लेंथ आया, मान लो क्या कितना लेंथ आया, L2। तो अब मैं क्या बोलूँगा, phi into L two is equal to E one, जो मेरे को पता है। अब मैं दोनों को डिवाइड कर दूँ, देखो फाई की जरूरत ही नहीं पड़ी।
ठीक ठीक।
तो अगर आपको पोटेंशियल ग्रेडियंट पता है तो एक ही बार में हो जाएगा, नहीं पता है तो आपको एक और ऐसी बैटरी चाहिए जिसका ईएमएफ आपको पता है, तो फिर आपको पोटेंशियल ग्रेडियंट की जरूरत नहीं है। आप दोनों लेंथ को खाली रेशियो कर दोगे तो आपको मिल जाएगा। ये ईएमएफ जो निकालना था अपॉन E1 जो दिया था is equal to L one by L two, तो ईएमएफ जो आपको चाहिए था वो क्या आ गया, L one by L two into E one. बात समझ में आई? ई मतलब वो है जो आपको दिया हुआ है, और याद रखना ई जो आपको दिया हुआ है ईएमएफ उसके लिए भी आपने यहाँ L2 लिया। अगर आपके बुक में अगर ये L1 या L2 है तो वो ऊपर नीचे दिखेगा, तो गलत मत समझना। मतलब आपको खाली क्या याद रखना है, ये आप एक्चुअल में ये फॉर्मूला याद रखो ही मत ना भाई, ये फॉर्मूला क्यों याद रखना है, आप ये याद रखो ना कि इस ईएमएफ के लिए ये लेंथ, इस ईएमएफ के लिए ये लेंथ, रेशियो कितना, चार सेकंड भी नहीं लगना है। तो वो फॉर्मूला याद रखना ही नहीं है, याद रखना है ये कि इस ईएमएफ के लिए ये लेंथ, इस ईएमएफ के लिए ये लेंथ, दोनों को डिवाइड कर दो, काम खत्म। तो पहला ये क्या हुआ, पहला एप्लीकेशन।
ठीक है।
अब अपन को देखना है दूसरा एप्लीकेशन।
सेकंड
चलो इधर देखो, हाँ अब सेकेंड यूज अपन को क्या करना है पोटेंशियोमीटर वायर का, सेकेंड यूज। सेकेंड यूज है एक बैटरी जिसका आपको इंटरनल रेजिस्टेंस नहीं पता, वो आपको निकालना है। तो आपने क्या किया भैया, ये सर्किट पोटेंशियोमीटर वायर तो था, अब आपने यहाँ पर से एक सर्किट ली इस टाइप से, ये बैटरी, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस आर, इसका ईएमएफ ई, ठीक है। अब आपने क्या किया, यहाँ से वही गैल्वेनोमीटर कनेक्टेड है, यहाँ से जॉकी कनेक्टेड है, ध्यान से सुनना एकदम, ठीक है। और यहाँ पर से एक रेजिस्टेंस है आर और यहाँ पर एक लगा हुआ है स्विच। आपने क्या किया, सबसे पहले इस स्विच को ऑफ रखा, क्या रखा, तो ये सर्किट है ही नहीं पूरा, सिर्फ ये सर्किट है। अब आपने इसको टच किया, कहां पर करंट फ्लो नहीं कर रहा, जहां पर करंट फ्लो नहीं करेगा वहां यहां पर भी करंट फ्लो नहीं करेगा, क्योंकि ये तो ऑलरेडी स्विच ऑफ है। समझ में आया? तो कोई करंट नहीं, मतलब ये E बराबर होगा यहाँ के पोटेंशियल ड्रॉप के बराबर, मतलब E is equal to phi into L one. मान लो यहाँ पर पहले जो लेंथ आया वो कितना था, L1, ठीक है। अब सेकंड में आपने क्या कर दिया, इसको ऑन, क्या कर दिया, ऑन। अब जब आपने इसको ऑन कर दिया, फिर आपने एक ऐसी जगह ढूंढी जब यहाँ पर करंट क्या हो गया, जीरो, उस समय लेंथ आ गया मान लो L2। अब ये L2 किसको रिप्रेजेंट करेगा, अब यहाँ से करंट दौड़ रहा है ना आई, तो अब वो, अब ये जो L2 है वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, E माइनस आई आर को। किसको रिप्रेजेंट करेगा, E माइनस आई आर। अब E माइनस आई आर को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, फाई L2। बात समझ में आई? E माइनस आई आर, दोनों इक्वेशन को डिवाइड कर दूं तो फाइव फाइव कट जाएगा, E upon E minus I R is equal to L one by L two, ठीक है। अब आई की वैल्यू पुट करनी है वहां पर मेरे को, तो आई की वैल्यू कितनी होगी, अब खाली इस सर्किट को देखो, अब यही सर्किट, यहाँ से तो करंट जा ही नहीं रहा, तो ये दोनों सीरीज में होगा रेजिस्टेंस, तो टोटल करंट कितना हो जाएगा, total voltage upon total resistance हो जाएगा। अब ये आई की वैल्यू को यहाँ पर पुट कर दूं तो E upon E minus E R upon R plus R is equal to L one by L two. E तो कॉमन निकल के कट गया, यहाँ वन बच गया ना।
यस
अब एलसीएम लेके R one plus R two को ऊपर भेज दूं तो क्या आएगा, देखो उसके बाद यहां से ऊपर कर रहा हूं यहाँ पर, तो आर प्लस आर एलसीएम ले लिया, उसको ऊपर भेज दिया, तो आर प्लस आर ऊपर चला गया, नीचे में क्या जाएगा, R plus R minus R, तो खाली आर बच जाएगा, कैपिटल आर, ठीक है, is equal to L one by L two. तो R by capital R plus one is equal to L one by L two, तो आर की वैल्यू हो जाएगी L one by L two minus one into R. Simple सा फॉर्मूला आ गया। दैट्स इट, चैप्टर समाप्त।
हाँ, वो आए में बहुत तीन बार लेके फिर L one L two L three लेके फिर डायरेक्ट
डायरेक्ट एल थ्री तक का जरूरत ही नहीं है, एल वन और एल टू बस।
उसमें ज़्यादा कंफ्यूजन
एक एल वन कब निकाले, जब नीचे वाली सर्किट क्या थी, ऑफ, तो एल वन किसको रिप्रेजेंट कर रहा था, ई को।
और
अब जो एल टू है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ई माइनस आई आर को, और आई की वैल्यू निकाल के पुट कर दिया तो अपना इंटरनल रेजिस्टेंस आ गया। अब आपको लैब में करना क्या है, बाहर वाला रेजिस्टेंस आपको पता है आपने यहाँ पर कौन सा लगाया, आर की वैल्यू आपको पता है, आपको दो बार एक्सपेरिमेंट करना है, एक बार इसको ऑफ करके एल वन आ गया, एक बार ऑन करके एल टू आ गया, वो दोनों वैल्यू को यहाँ पर पुट करना है, काम खत्म। आप इसमें लिखोगे L one is the L one is the length corresponding to the EMF when switch is off and L2 is the length that represent या that correspond to the E minus IR when the switch is on.
When switch is on. That is on. On.
बस, तो ये आपको क्लियर रहेगा कि इस फॉर्मूले में क्या कब पुट करना है, ठीक है। चलो, तो पूरा चैप्टर समाप्त हो गया है। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। तो आज आपसे लेते हैं अलविदा यहीं पर अपन, है ना। फिर मिलेंगे आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए Sourabh Sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।